बात करेंगे exploring forces topic की, तो जो exploring forces हैं वो क्या होती हैं, पहले हम push pull की बात कर चुके हैं, interaction की बात कर चुके हैं, तो exploring forces को कुछ example लेंगे और इसको हम discuss करेंगे, तो मानली जी ये कोई एक box है, वो एक surface के उपर पड़ा है, यानि कि एक first के उपर पड़ा है, ये क्या है, ये box है, और एक तरफ से एक man, एक आदमी इसको धकेलता है, इस तरफ धकेलता है, और मानली जी ये, वो इसको धकेल नहीं पा रहा, तो वो क्या करेगा, वो अपने एक friend को बुलाएगा, तो उसने अपने एक friend को बुलाया, और जब उसने भी इसके उपर force लगाई, यानि कि उसने इसको धकेला, तो ये slide करना start कर गया, इस first के उपर, तो यहाँ पे क्या हुआ, देखिए, यहाँ पे force apply हुई है box पे, इस direction में, जिस तरफ ये धकेल रहे हैं, तो ये क्या है, force आपने apply की, और किस direction में apply की, ये दोनों ही matter करते हैं, दूसरा अगर इसका example लें, जो आपका, इसका friend था, इस man का, तो इसने इसको इस तरफ लगा दिया, दूसरी तरफ कहा, कि आप उस तरफ से धकेले, तो क्या होगा, इसने भी इस तरफ push लगाना start कर दिया, अब क्या हुआ, ये जो box है, हिला नहीं, तो इसका मतलब क्या हुआ, man इस तरफ से force लगा रहा था, friend इस दोनों ही forces cancel out हो गई, तो इस तरह से, इस तरह के example को आप ले सकते हैं, कि forces जो है, cancel out हो जाएंगी, या, आप कहें कि उसका जो friend है, वो कुछ ताकतवर है, तो जब वो force लगाता है, तो box जो है, इस तरफ सलाइड करता है, तो इस मामले में किस तरफ की force जादा होगी, यानि यानि कि larger force کω apply कर रहा है, तो उसका friend larger force apply कर रहा है, तो इस तरह से, जो force है, उसको larger और smaller में भी compare कर सकते हैं, तो larger force या apply कर रहा है, तब ही ये इस तरफ move कर रहा है, तो एक example आप ये ले सकते हैं, इसी तरह से जैसे आप tug of war देखते हैं, एक रस्सी होती है, उसको दोनों त प्रफ से first team और second जो team है उसको खीचती है तो वो जो खीचती है इस tug of war को तो वो क्या है कुछ time के लिए जो रसी है एक जगाप पर रहती है यानि कि दोनों जो forces हैं वो cut out होती है और यह रसी हिलती नहीं है और कुछ जो निशान है वो वहीं पर जमा रहता है लेकिन जैसे ही एक जो team है ज्यादा force लगा के उसको pull कर लेती है अपनी तरफ तो क्या होता है निशान उस आगे चला जाता है यानि कि वो team जीत जाती है तो larger force क्या है जो भी team ज्यादा लगाएगी जिसकी तरफ वो pull होगी तो इस तरह से आप larger force को भी दिखा सकते हैं और direction को भी दिखा सक हैं यहाँ पर आपने क्या देखा कि जो force के पास क्या होता है magnitude होता है magnitude मतलब उसके पास मात्रा होती है large है या small है तो यह दोनों मात्रा होती है तो magnitude इसके पास जरूर होता है इसको strength भी कहते हैं force की तो magnitude उसको बोल दिया जाता है इसी तरह जब force के पास क्या होती है direction भी हो इसा में वो लगाए और किस दिशा में object मोग करें तो direction भी होती है इसलिए इस जो force होती है उसको vector quantity बोला जाता है vector quantity यानि कि इसके पास मात्रा भी होगी strength भी होगी और direction भी होगी कि किस direction में move करेगा जिस direction अगर आप push करेंगे तो आगे की तरफ जाएगा पूल करेंगे तो पीछे की तरफ आएगा आपकी तरफ आएगा तो यह दोनों ही क्या है force के पास है magnitude और direction तो इसलिए जो force है vector quantity हम उसको बोल देते हैं